अभी हम लोग स्टर्नम के बारे में पढ़ेंगे। स्टर्नम, स्टर्नम बोन, ये इस पिक्चर को इग्नोर करना, इस, इसको इग्नोर करना है, सिर्फ प्लेटफॉर्म की तरफ ध्यान देना है। Platform, this one, this is manubrium sterni, this is body of sternum and this is xiphisternum. ठीक है, सबसे बीच वाला जो है बॉडी ऑफ स्टर्नम, वो कितना ब्रॉड है, एकदम प्लेटफॉर्म की तरह लग रहा है। उसके ऊपर ये कौन खड़ा है? Prime minister. बीच वाला जो प्लेटफॉर्म है, मंच है, उस पर प्राइम मिनिस्टर खड़ा है। फिर उसके बगल में यहाँ छोटे वाले प्लेटफॉर्म में प्राइम मिनिस्टर अकेले तो नहीं खड़ा रहेगा, यहाँ पे कौन है? ये एसपी है प्रोटेक्शन के लिए। और इस तरफ कौन खड़ा है? ये है ऐसे लोग जो राई का पहाड़ बनाते हैं बगल में, उसके बगल में ऐसे लोग खड़े हैं यहाँ जीपी स्टर्नम के ऊपर। तो ये सारा इसका अटैचमेंट्स है over the body of sternum. This is attachment of PM, that is pectoralis major. Okay, सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं मैनुब्रियम स्टर्नाई के अटैचमेंट पे। मैनुब्रियम स्टर्नाई के यहाँ पे मैनुब्रियम स्टर्नाई है, this is, ये हो गया superior border, this is inferior border, this two are lateral border, this is anterior surface और इसके पीछे हो जाएगा पोस्टीरियर सरफेस। इस तरीके से यहाँ पे रहता है स्टर्नम। ठीक है, तो एंटीरियर सरफेस पे किसका अटैचमेंट है? एसपी का। यहाँ बगल में एसपी खड़ा है ना, तो एसपी कौन है? स्टर्नोक्लीडोमेस्टॉइड एंड पेक्टोरलिस मेजर। सबसे ऊपर कौन खड़ा है? Sternocleidomastoid muscle and pectoralis major muscle. यहाँ ऊपर में आधे में यहाँ पे स्टर्नोक्लीडोमेस्टॉइड का अटैचमेंट है और नीचे पेक्टोरलिस मेजर का। ठीक है, दोनों ही तरफ, इस तरफ भी और उस तरफ, इधर राइट साइड इधर लेफ्ट साइड। और सिर्फ एसपी के बस की बात नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर को प्रोटेक्शन दे दे, तो इसके नीचे कौन छुपा हुआ है? Smita Sudarshana. Smita Sudarshana protection के लिए छुपी हुई है। तो स्मिता सुदर्शना के लिए क्या हो गया? एस एस, उसके पोस्टीरियर स्टर्नम के पोस्टीरियर सरफेस पे किसका अटैचमेंट है? एच पहले आता है ना, स्टर्नोहायोड एंड स्टर्नोथायरॉयड। एच पहले आता है तो ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ स्टर्नोहायोड का अटैचमेंट है और नीचे की तरफ स्टर्नोथायरॉयड का अटैचमेंट है।
ठीक है। अब इसी में है यहाँ पे superior border, inferior border and two lateral border. Anterior surface पे हम लोग अटैचमेंट जान गए, एसपी का अटैचमेंट है, that is the स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड ऊपर की तरफ, और यहाँ पेक्टोरलिस मेजर। इसके पीछे कौन है? Smita Sudarshana छुपी हुई है, S S, that is H पहले आता है तो स्टर्नोहायोइड हो गया, स्टर्नोथायरॉयड हो गया। अब सुपीरियर बॉर्डर पे क्या है, ये दिस इज जुगुलर नॉच, यहाँ पे दो आई का अटैचमेंट है, आई है, interclavicular ligament and investing layer of deep cervical fascia, यहाँ पे अटैचमेंट है पूरे में, ठीक है, सुपीरियर बॉर्डर पे। और यहाँ पे स्टर्नोक्लेविकुलर सबसे ऊपर में यहाँ पे स्टर्नोक्लेविकुलर ज्वाइंट बन रहा है in between the sternum and clavicle, and this is demi facet for the first sternocost, यहाँ पे फर्स्ट स्टर्नोकॉस्टल हो गया, यहाँ पे स्टर्नोक्लेविकुलर भी है और यहाँ स्टर्नोकॉस्टल है, फर्स्ट स्टर्नोकॉस्टल, और ये सेकेंड स्टर्नोकॉस्टल, ठीक है, यहाँ पे सेकेंड स्टर्नोकॉस्टल ज्वाइंट बन रहा है। दिस इज स्टर्नोक्लेविकुलर ऊपर में है, स्टर्नोकॉस्टल इसके नीचे है। तो स्टर्नोक्लेविकुलर कैसा ज्वाइंट है? ग्लाइडिंग टाइप ऑफ ज्वाइंट है। स्टर्नोकॉस्टल कैसा ज्वाइंट है? This is saddle variety of joint first, and the rest sternocostal joint is gliding variety of joint और प्लेन साइनोवियल ज्वाइंट, ठीक है। तो इतना अटैचमेंट हो गया। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर एंटीरियर सरफेस पे। तो प्राइम मिनिस्टर क्या, पेक्टोरलिस मेजर, हम लोग जानते हैं सेकेंड टू सिक्स्थ अटैचमेंट होता है पेक्टोरलिस मेजर का, तो यहाँ भी है पेक्टोरलिस मेजर ऊपर में, और यहाँ से इतना तक दूर तक गया है सिक्स तक। दिस इज सेवेंथ। यहाँ पे xiphisternum and body of the sternum का अटैचमेंट यहाँ पे कहाँ पे होता है? सेवेंथ कॉस्टल कार्टिलेज। और ये body of the sternum and manubrium sterni का कहाँ पे अटैचमेंट होता है? सेकेंड कॉस्टल कार्टिलेज के लेवल पे, ठीक है। तो यहाँ से second to six pectoralis major का है, तो प्राइम मिनिस्टर हो गया। अब इसके पीछे कौन है? यहाँ नीचे देख लेते हैं हम लोग कौन छुपा हुआ है। तो इसके पीछे है इसका पिछलग्गू फॉलोअर। प्राइम मिनिस्टर अकेले तो नहीं आएँगे, इसके पीछे फॉलोअर है पिछलग्गू। पिछलग्गू क्या हुआ? पी एल, पिछ लग्गू, प्लूरा एंड लंग का रिलेशन है पीछे में, ठीक है। इधर राइट साइड में right pleura and lung, left side में लेफ्ट प्लूरा एंड लंग। और हम लोग को नहीं भूलना चाहिए कि हम लोग के पास एक दिल भी है और वो लेफ्ट साइड में होता है। तो ये इधर राइट, इस तरफ राइट हो गया और इस तरफ लेफ्ट हो गया, तो यहाँ लेफ्ट साइड में यहाँ पे हार्ट का रिलेशन है, ठीक है। और यहाँ पे पिछलग्गू लोग चाय पी रहा है नीचे में, तो यहाँ ट्रांसवर्सस थोरेसिस नीचे में है, ठीक है।
तो पिछलग्गू हो गया प्लूरा एंड लंग, ठीक। अब ये नीचे कौन है? ये राई का पहाड़ जो बनाता है, ऐसे लोग खड़े हैं जिफी स्टर्नम के ऊपर। तो जिफी स्टर्नम के ऊपर किस चीज़ का एंटीरियर सरफेस पे किसका अटैचमेंट है? राई का पहाड़। तो R A E I, राई, rectus abdominis, A E I that is aponeurosis of external oblique and the internal oblique abdominis muscle, xiphisternum के एंटीरियर सरफेस पे। और इसके नीचे कौन है? ऊपर में राई का पहाड़ बना रहा है, छोटा छोटा बात का भगंदर बना दे रहा है। और देखिए अंदर ही अंदर क्या कर रहा है, दौलत जमा कर रहा है। 500 का नोट दिखाई दे रहा है, दौलत जमा कर रहा है अंदर ही अंदर। तो पोस्टीरियर सरफेस पे दौलत का अटैचमेंट है, हाँ? डी एल टी दौलत, diaphragm, D for diaphragm, L for linea alba and T for transversus thoracis. Transversus thoracis के बारे में हम लोग यहाँ पे भी जाने कि पिछलग्गू लोग, यहाँ नीचे जो पिछलग्गू है चाय पी रहा है, तो ट्रांसवर्सस थोरासिस यहाँ भी है और यहाँ इसके नीचे में भी थोड़ा सा अटैचमेंट है ट्रांसवर्सस थोरासिस का, ठीक है। तो हम लोग सबके बारे में जान गए। ये हो गया manubrium sterni, this is body of sternum, this is xiphisternum, superior border, inferior border, two lateral border. Superior border पे दो आई का अटैचमेंट है, that is investing layer of deep cervical fascia and interclavicular ligament. ये सारे फैसेट हैं। तो सबसे ऊपर में है sternoclavicular and first sternocostal joint बन रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पे सेकेंड है, ये third, fourth, fifth, sixth and seventh, यहाँ पे सेवेंथ है, ठीक है। और लैटरल साइड में इन दोनों पे लैटरल रिलेशन में साइड में लैटरल बॉर्डर में यहाँ मैनुब्रियम स्टर्नाई है, this is body of sternum, इसके साइड में साइड में अटैचमेंट होता है external intercostal and internal intercostal. तो इंटरनल इंटरकॉस्टल पीछे मसल है और आगे में मेम्ब्रेन रहेगा मसल के प्रोटेक्शन के लिए। तो एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल का membrane, membrane of external intercostal muscle और इसके डीप रहेगा इंटरनल इंटरकॉस्टल का मसल, मसल ऑफ हाँ muscle inter internal intercostal muscle, यहाँ रहेगा membrane of external intercostal muscle, ठीक है। यहाँ इसके दोनों ही के लैटरल साइड में, यहाँ नीचे में नहीं रहेगा, सिर्फ इन दोनों के लैटरल एस्पेक्ट में रहेगा अटैचमेंट। और बाकी तो हम लोगों ने रिलेशन जाने लिया, रिलेशन एंड अटैचमेंट। फर्स्ट, हाँ एक और, जहाँ Smita Sudarshana रहे वो जगह तो इम्पॉर्टेंट हो ही जाता है, तो इसलिए अटैच, यहाँ पे Smita Sudarshana का तो अटैचमेंट है, that is sternohyoid and sternothyroid, लेकिन इम्पॉर्टेंट रिलेशन भी है। तो क्या चीज़ का रिलेशन है? यहाँ पे हार्ट है ना, तो ये आर्च ऑफ एओर्टा है, आर्च ऑफ एओर्टा इससे यहाँ पे निकला brachiocephalic trunk and राइट साइड में है ब्रेकियोसेफेलिक ट्रंक, इधर हो गया left common carotid and left subclavian, and this is है ना सुपीरियर वेना कावा। फिर ये ब्रैकियोसेफेलिक ट्रंक बना, तो ये राइट साइड का हो गया, ये लेफ्ट ब्रैकियोसेफेलिक। तो यहाँ पे इस जगह पे रिलेशन में आ रहा है मैनुब्रियम स्टर्नाई, Smita Sudarshana जहाँ पे है अटैचमेंट, वहाँ उसके इंपॉर्टेंट रिलेशन, वो जगह तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो क्या है वहाँ पे आर्च ऑफ एओर्टा का रिलेशन है प्लस ब्रैकियोसेफेलिक ट्रंक और left brachiocephalic, left common carotid and left subclavian and left brachiocephalic trunk, इतना रिलेशन है, इंपॉर्टेंट रिलेशन। ठीक है, thank you.